हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी YouTube channel L W D job में। नए राज्य से वैकेंसी, नया विज्ञापन जारी किया गया है बिरला ग्रुप ऑफ स्कूल से, जिसमें ऑल सब्जेक्ट में वैकेंसी है P R T, T G T, P G T की। जैसा कि आपको थंबनेल में दिख रहा है, कुछ जो सब्जेक्ट है वो मैंने मेंशन कर ही दिए हैं। पी जी टी के टीचर्स जैसे फाइन आर्ट है, फिजिकल एजुकेशन है, dance, political science, history, geography, biology, maths, chemistry, commerce के कैंडिडेट के लिए भी जो है सब्जेक्ट हैं, कंप्यूटर टीचर की है, I P की, इंग्लिश की, फिजिक्स की। ऐसे ही ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स में बहुत सारे सब्जेक्ट हैं, Hindi, English, Sanskrit, maths, arts, geography, economics. P R T में English, Hindi, Sanskrit, maths, science, S S, arts, dance, ऐसे और भी जो है सब्जेक्ट रहेंगे। बिना अनुभव के आप अप्लाई कर सकते हैं, कोई फीस नहीं है, कोई परीक्षा भी नहीं देनी है। सैलरी जो है पी जी टी के टीचर्स की sixty five thousand per month रहने वाली है। चलिए देख लेते हैं कैसे जो है अप्लाई करना है, किस राज्य की वैकेंसी है, जिसमें सभी राज्यों के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। Sarla Birla public school, Sarla Birla group of schools में वैकेंसी है और इसमें जैसे ही ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे, हाईलाइट्स में सेकंड नंबर पर एप्लीकेशन फॉर्म है, इसी में आप लोगों को डिटेल इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। Two thousand twenty five twenty six नए सेशन के लिए इस पर क्लिक कर लें तो यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म के साथ में कैसे अप्लाई करना है, लास्ट डेट जो है वो पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार चौबीस है। किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करेंगे, किस सब्जेक्ट में, तो अभी आप ध्यान से देख लें कि पोस्ट अप्लाइड फॉर, यहाँ पर क्लिक कर लें। जैसे वाइस प्रिंसिपल के लिए आपको अप्लाई करना है, हेडमिस्ट्रेस के लिए P G T, T G T, P R T, trainee teacher, foreign language teacher, sports coach, counsellor, wellness teacher, special educator, A I, publication executive, ठीक है। ट्रेनी टीचर्स जहाँ कोई भी अनुभव नहीं मांगते हैं, इस पर क्लिक कर लें। अब जैसे कि आपको सब्जेक्ट देखने हैं, सपोज टी जी टी में कौन से सब्जेक्ट में वैकेंसी है और आपको अप्लाई करना है तो टी जी टी पर क्लिक कर लें। अभी आगे जो है इस पर क्लिक करना है, सारे सब्जेक्ट आपको दिखेंगे, ठीक है। ये सब सब्जेक्ट हैं टी जी टी के लिए, जैसे कि हिंदी है, हिंदी के लिए क्लिक कर लें। उसके बाद जो है आपको पूरा फॉर्म भर लेना है, ये पूरा फिल कर लेंगे, जो भी आपकी जर्नल इन्फॉर्मेशन है, एकेडमिक इन्फॉर्मेशन है। और यहाँ पर अनुभव पूछ रहे हैं, अगर अनुभव नहीं है तो ज़ीरो कर दें, अगर अनुभव है एक साल का, दो साल का, जो भी है, ठीक है, तो वो आप यहाँ पर मेंशन कर देंगे। Brief narrative on your professional ideology five hundred से वन थाउजेंड वर्ड। अभी आपको जो है ये जो टीचिंग लाइन है इसमें या फिर जो भी पोस्ट में आप अप्लाई कर रहे हैं तो इसमें जो है आपकी क्या विचारधारा है वो आपको यहाँ पर लिखनी है, पाँच सौ से लेकर हज़ार वर्ड तक, ठीक है, ये आप समझ गए। नेक्स्ट जो है यहाँ पर अपलोड फोटो जो कि सौ के बी से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए, और यहाँ पर चूज़ फाइल में आपका जो है स्कैन किया हुआ सिग्नेचर अपलोड कर देना है, लास्ट में सबमिट, ठीक है। बाकी ये पूरा जो है ये पूरा भर लेंगे कि आपने जो है, जैसे कि आप टी जी टी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पर बी एड बी एड की पूरी डिटेल भर लेंगे, ग्रेजुएशन की डिटेल भरनी है, ट्वेल्थ की भरनी है, टेंथ की भरनी है, ठीक है, या फिर अदर कोई क्वालिफिकेशन है तो वो आप यहाँ पर कर सकते हैं, या मास्टर डिग्री भी अगर आपने किया है और टी जी टी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो ये भी कर सकते हैं। सारे ऑप्शन हैं यहाँ पर। अब नेक्स्ट जो है आपको बता देती हूँ, जैसे कि पी जी टी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो पी जी टी पे क्लिक करना है, यहाँ पर जाना है, जितने भी सब्जेक्ट हैं वो आपको नज़र आ जाएंगे, ठीक है। ये सब्जेक्ट आपको पी जी टी में नज़र आ जाएंगे, तो आप अपना सब्जेक्ट चूज़ करेंगे और उस पर क्लिक करेंगे और पूरा फॉर्म भरेंगे। बाकी यहाँ देखें how to apply, कैसे अप्लाई करना है। Eligible candidate can fill and submit the online application form along with the recent scan photograph and brief narrative five hundred से वन थाउजेंड वर्ड तक। मैंने आपको बता दिया है किस बारे में लिखना है। आप टीचिंग के बारे में ही लिखेंगे क्योंकि वही आपका प्रोफेशन है, और इसमें आप क्या सोचते हैं, क्या विचारधारा है आपकी, वो आपको लिखनी है। पाँच सौ से हज़ार वर्ड तक में पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार चौबीस तक अप्लाई करना है। नोट में इन्होंने लिखा हुआ है, वैसे Hindi medium, English medium candidate सभी अप्लाई कर सकते हैं, आपकी बस सब्जेक्ट में कमांड होनी चाहिए और आपके पास जो है डिग्री डिप्लोमा होना चाहिए। Candidate should be fluent in English, तो आपकी जो है बुक्स इंग्लिश में ही रहेंगी तो इंग्लिश में ही पढ़ाना होगा। आप किस मीडियम से पढ़े हैं ये मैटर नहीं करता। कंप्यूटर की नॉलेज थोड़ी हो। N E P two thousand twenty ये जो है इसकी नॉलेज आप ज़रूर रखें और गूगल पे सर्च कर लेना है आपको N E P two thousand twenty इसके बारे में, ठीक है।
ये आपको पढ़नी है अच्छे से, क्योंकि इंटरव्यू में आपसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं, परीक्षा तो नहीं है। जो शॉर्टलिस्टेड करेंगे कैंडिडेट को उनको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। सैलरी तो इसमें काफ़ी अच्छी रहती ही है। बिरला पब्लिक स्कूल आप जानते हैं, ये ग्रुप ऑफ स्कूल में सैलरी जो है, जिस भी राज्य से ये वैकेंसी निकालते हैं तो सैलरी काफ़ी अच्छी दी जाती है। जिनकी एक्सपीरियंस ज़्यादा होगा उनको उसके अकॉर्डिंग सैलरी ज़्यादा दी जाएगी, जो फ्रेशर हैं उनको उनके अकॉर्डिंग जो है सैलरी कम रहेगी। The selection या appointment is subject to verification of requisite document. Vacancy जो है कहाँ से है, तो झारखंड राज्य से है। इससे पहले भी जो है बिरला पब्लिक स्कूल पिलानी राजस्थान से वैकेंसी आई थी, वो आप लोगों को बताई गई। अभी सरला बिरला पब्लिक स्कूल ये ग्रुप ऑफ स्कूल है, एक नहीं कई स्कूल हैं इसके अंदर, तो झारखंड राज्य से है। इसमें सभी राज्यों के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं, कोई फीस नहीं है, कोई एग्ज़ाम नहीं है। इंटरव्यू रहेगा, इंटरव्यू आपका जो है सब्जेक्ट अच्छा जो है उसमें आप पढ़ा सकें। N E P two thousand twenty आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। और अपना जो है इंट्रो आप इंग्लिश में तैयार रखें। बस इतना ही। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.